हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है हमारे युटुब चैनल फ्री में Jano में। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही कमाल का है और ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है उन सभी किसानों को जिनके पास दो एकड़ से कम ज़मीन है। तो दोस्तों अगर आपके पास भी दो एकड़ से कम ज़मीन है तो आपको ये वीडियो पूरा देखना होगा। तो दोस्तों वित्त मंत्री पीयू पीयूष गोयल ने बजट भाषण में बताया कि किसानों को पीएम किसान योजना के तहत साल भर में अब तीन किस्तों में छः हज़ार रुपये के दिए जाएंगे। तो दोस्तों कैसे मिलेंगे और किस योजना के तहत मिलेंगे हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। तो दोस्तों अगर आपके पास भी दो एकड़ से कम ज़मीन है तो आपको भी मिलेंगे दो हज़ार रुपये प्रति तो एक किस्त में। तो दोस्तों अगर आपके पास दो एकड़ से कम ज़मीन है तो आपको पहली किस्त में दो हज़ार रुपये मिलेंगे और साल में छः हज़ार रुपये मिलेंगे। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले आपसे छोटी सी गुजारिश है, अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, ये जो लाल कलर का सब्सक्राइब लिखा दिख रहा है दोस्तों इसे टच कर दें। जैसे ही आप इसे टच करेंगे इसके पास एक बेल आइकन घंटे का निशान आएगा, उसे भी टच कर दें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप देख सकें हमारी नई नई वीडियो। सबसे पहले दोस्तों ये लाइक वाले बटन को दबा के नीला कर दें ताकि हमें पता चले आपने हमारी वीडियो देखी और लाइक कर दिया। शेयर वाले ऑप्शन से शेयर करते हैं अपने यार दोस्तों के साथ, फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे। और दोस्तों नीचे की ओर आके आपको कमेंट कर देना है किया है और दोस्तों आपको कमेंट में लिख देना है आपके पास कितनी ज़मीन है। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और चलते हैं अपने टॉपिक पे। तो दोस्तों आज का टॉपिक है, इस तारीख तक किसानों के खाते में पहुंचेंगे दो हज़ार रुपये, जानिए योजना के जुड़े सवालों के जवाब। तो दोस्तों दो एकड़ की छोटी जोत वाले किसानों को प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत अब इकतीस मार्च मार्च तक दो हज़ार रुपये पहली किस्त मिल जाएगी। तो दोस्तों वित्त मंत्री पीयूष गोयल ने बजट भाषण में बताया कि किसानों को पीएम किसान योजना के तहत साल भर में तीन किस्तों में छः हज़ार रुपये दिए जाएंगे। क्या है योजना? तो दोस्तों वित्त मंत्री पीयूष गोयल ने शुक्रवार को दो हज़ार उन्नीस बीस का बजट पेश करते हुए प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि प्रधान किसान योजना की घोषणा की है। इस योजना का फायदा दो हेक्टेयर से कम जोत किसान वालों को मिलेगा। ये तो दोस्तों कितने रुपए मिलेंगे? प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत प्रधान तहत सरकार किसानों को छः हज़ार रुपये सालाना की न्यूनतम वर्ष आय देनी देगी। इस योजना के तहत तीन किस्त मिलेंगी जो दो दो हज़ार रुपये होंगे और साल भर में छः हज़ार रुपये मिलेंगे, किसानों के खाते में ट्रांसफ़र करेगी सरकार। तो दोस्तों कौन उठा सकता है इस स्कीम का फ़ायदा? इस स्कीम का फ़ायदा दो हेक्टेयर ज़मीन रखने वाले किसान उठा सकते हैं। सरकार का कहना है कि इस स्कीम के दायरे में दो बारह करोड़ किसान आएंगे। कौन से किसानों को इसका फ़ायदा नहीं मिलेगा? तो दोस्तों इस योजना के भूमिहीन किसानों को शामिल नहीं किया गया है, जिनकी ज़मीन नहीं है उन्हें इस योजना का फ़ायदा नहीं मिलेगा। साथ ही इस स्कीम में बड़े जोत रखने वाले किसानों को भी इसका फ़ायदा नहीं मिलेगा, ज़्यादा ज़मीन वालों को भी इसका फ़ायदा नहीं मिलेगा। कम से कम होगी स्कीम।
नंबर दो।
तो दोस्तों 2018 से ये योजना पूरे देश में लागू हो गई है। इसके लिए सरकार ने बजट में पचहत्तर हज़ार करोड़ रुपए का आवंटन किया है। खाते में कब आएंगे दो हज़ार रुपये? तो दोस्तों वित्त मंत्री पीयूष गोयल ने बजट भाषण में कहा है कि स्कीम पर काम पूरा हो चुका है, ये रकम इकतीस मार्च से पहले किसानों के खाते में पहुंच जाएगी। माना जा रहा है कि फरवरी के अंत तक या फिर मार्च में शुरू शुरुआत में पहली किस्त मिल जाएगी। तो दोस्तों मार्च तक पहली किस्त मिल गई है, अब दूसरी किस्त आने की संभावना है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए।